नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PATHSHALA WITH KK में। देखिए दोस्तों, आप लोग का बहुत सारा कमेंट रहता है कि सर बिहार पुलिस का एग्जाम कब होगा, प्रतिदिन लगभग कमेंट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पर आपको आज क्लियर कर देना चाहता हूँ और एक संभावित तिथि भी बताऊंगा। संभावित तिथि बताऊंगा, यह आपके लिए हिंट का काम करेगा और इसी को हिंट समझ के और आप तैयारी करिएगा। अगर थोड़ा चूक किए तो इस बार भी लटक जाएंगे। इतनी बड़ी वैकेंसी है 21,391, इसको किसी भी हाल में नहीं छोड़ना है। आप लोगों के लिए मैं इतनी मेहनत करता हूं, बिहार पुलिस से संबंधित कितने सारे कंटेंट मैंने भर दिया है अपने चैनल पर, आप लोग जाकर के देखिए। अब मैं जो डेट बताने वाला हूं, लगभग लगभग देखिए, बिहार सब इंस्पेक्टर में मैं डेट बताया था रिजल्ट आने का, एकदम सटीक डेट हुआ है। तो जब मुझे जानकारी कहीं से मिलती है तभी मैं वीडियो बनाता हूं, वैसे मैं वीडियो नहीं बनाता हूं। यहां पर मैं आपको अनुमानित डेट बताऊंगा कि इस तिथि तक आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। वीडियो में बने रहें। तो सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा दोस्तों कि देखिए, आपको ये आइडिया होगा कि अभी एक दो महीना एग्जाम में नहीं, एग्जाम नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अभी चुनाव का माहौल है। तो बिल्कुल सत्य है, अभी ये मार्च चल रहा है। कौन सा महीना चल रहा है ये? ये चल रहा है मार्च। मार्च, अप्रैल, मई और जून। तो देखिए, मार्च में अभी आचार संहिता लागू है, अप्रैल में चुनाव चलेगा, मई में पूरे मई चुनाव चलेगा। तो मार्च, अप्रैल, मई तक आपका एग्जाम नहीं होगा। आपका एग्जाम कब होगा? तो आपको पता है कि 4 जून को लोकसभा चुनाव का रिजल्ट आएगा। रिजल्ट आने के बाद, रिजल्ट आने के बाद आपका जून में ही, जून के आखिरी में आपको बिहार पुलिस का एग्जाम कराया जाएगा। जून के आखिरी में। देखिए, बिल्कुल ये संभावित तिथि है और इससे 10-15 दिन इधर उधर होगा, ज्यादा नहीं होगा। जी हाँ, तो जून के आखिरी में मैं बता रहा हूं, अगर जून में कोई डिले हुआ तो जुलाई के प्रथम सप, मतलब प्रथम सप्ताह में ये आपका प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो अब आपके पास केवल और केवल साढ़े तीन महीना का समय है, साढ़े तीन से चार महीने का समय है। देखिए, मार्च आ गया, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, लगभग 3 से 4 महीने का आपके पास समय है। तो 3 से 4 महीना ये सोच के बर्बाद मत कर दीजिए कि होगा कि नहीं होगा, इनको क्या पता। देखिए, भरोसा करके देखिए आप, आपका जून से जुलाई में एग्जाम होगा, बिल्कुल होगा। क्योंकि पता है आपको, जुलाई आपका समझ लीजिए कि 9 महीना हो जाएगा एग्जाम हुए, 9 महीना एग्जाम हुए, अक्टूबर में एग्जाम हुआ था, है ना। तो चुनाव की वजह से डिले हो रहा है, नहीं तो अब तक आपका एग्जाम होता। चुनाव की वजह से ये डिले हो रहा है। तो यहाँ बिल्कुल आप क्लियर हो जाइए कि जो एग्जाम है बिहार पुलिस का, वह है आपका जून के आखिरी में या जुलाई के शुरू में शुरू हो जाएगा।
इसके लिए आप भाई साहब अभी से तैयार रहिए। आप लोगों के लिए मैं प्रीवियस ईयर का फुल निचोड़ लाया हूं। निचोड़ का मतलब सारे सब्जेक्ट को अलग अलग पढ़ा रहा हूं। कहने का क्या मतलब है, कहना क्या चाह रहे हैं सर आप? तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि जैसे polity, history, geography, economics, Hindi, English, math, science जितने भी हैं सबको सब्जेक्ट वाइज 2010 से लेकर के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं 2023 तक सब्जेक्ट वाइज आपको क्लास प्रोवाइड करा रहा हूं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है। पॉलिटी मैं समाप्त करा चुका हूं, ज्योग्राफी के दो वीडियो आपको मिल गए हैं, तो अभी तक उन वीडियो को नहीं देखा है तो देखिए, वरना आप बहुत पीछे रह जाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस बहुत बड़ा रोल निभाता है आपको एग्जाम पास कराने में। तो प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन कर लीजिए। और एग्जाम डेट मैं आपको बता दिया हूं बच्चों, एग्जाम डेट आपका जून जुलाई में निश्चित होगा एग्जाम, इसमें कोई संदेह नहीं है, कोई दो राय नहीं है। तो आप अब तैयारी में लग जाएं, अब देर ना करें। जो आपका सिलेबस है उसको कवर कर लें, सारे प्रीवियस ईयर कवर कर लें। और मैं फिर बहुत जल्द ही क्लास भी स्टार्ट कर दूंगा बिहार पुलिस का, मैं बहुत जल्द क्लास स्टार्ट भी कर दूंगा। अभी प्रीवियस ईयर समाप्त करा लूं फिर क्लास स्टार्ट कराऊंगा। और एक चीज़ मैं और बताऊं कि प्रैक्टिस अब भी आप कंटिन्यू देते रहिए। अगर आपके पास कोई साधन नहीं है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहे हैं। वहाँ प्रतिदिन बिहार पुलिस के लिए क्विज हो रहा है शाम को साढ़े आठ बजे, तो वहाँ भी आप जुड़ जाइए, समझ गए। और इस बार किसी भी तरीके से किसी भी हाल में बिहार पुलिस में अपना एक सीट सुनिश्चित करिए। आप अपने आप से एक वादा करिए कि इस बार मैं लूंगा, हर हाल में लूंगा बिहार पुलिस में नौकरी। तो कैसे लेंगे, उसके लिए कठोर परिश्रम करना पड़ेगा। मैं आप लोग के साथ हाथ से हाथ और कदम से कदम मिला के चल रहा हूं। बताइए, आप लोग के लिए प्रीवियस ईयर सॉल्यूशन करा रहा हूं, प्रैक्टिस सेट करवा रहा हूं, क्लास करा रहा था फिर शुरू कर दूंगा। इतने सारे चीज आप लोग के लिए मैं ला रहा हूं, तो आप लोग फायदा उठाइए। और एग्जाम डेट आपको जो बताया हूं उसी के आसपास एग्जाम होगा। बहुत सारे लोग निगेटिव कमेंट भी करेंगे इस पर, मुझे पता है कि आपका रिश्तेदार बैठा है आयोग में। देखिए, कोई बैठा रहे या ना बैठा रहे भाई, जब एग्जाम आपका होगा ना जुलाई और जून में, तब उस समय कहना आप कि सही कह रहे थे, अगर सर की बात मान लिए होते और तैयारी किए होते सही समय पर तो ये दिन ना देखना पड़ता। तो कमेंट करने के लिए आप स्वतंत्र हैं, आप कुछ भी कमेंट कर सकते हैं, मैं आपसे सहमत रहूंगा। आप पॉजिटिव कमेंट करें, निगेटिव कमेंट करें, मुझे फर्क नहीं पड़ेगा। मेरा जो फर्ज है, दायित्व है, कर्तव्य है कि आपको सही राह दिखलाना, मैं वही कोशिश कर रहा हूं। अच्छा, ये एक चीज़ मान लीजिए, अगर मैं जो डेट बताया, अगर दो चार दस दिन इधर उधर भी हो भी जाए तो आपका कुछ बिगड़ जाएगा नहीं ना, आपको फ़ायदा ही होगा। कहीं ना कहीं मैं पढ़ने के लिए ही तो प्रेरित कर रहा हूं आपको।
तो आपका फायदा ही होगा। और यकीन मानिए जून जुलाई में आपका एग्जाम होगा, हर हाल में होगा, सौ परसेंट होगा। तो उसी को मान के तैयारी करिए। चैनल से जुड़ जाइए नए हैं तो। टेलीग्राम का लिंक, प्लेलिस्ट का लिंक, बिहार पुलिस क्लास का लिंक भरा पड़ा है डिस्क्रिप्शन में, जाइए, तमाम वीडियोज हैं, देखिए और तैयारी को सुनिश्चित करिए।